गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। पिछले क्लास में हम लोगों ने Insert menu में यहाँ पे एक पिक्चर का ऑप्शन आ रहा है, तो पिक्चर हम लोगों ने पढ़ा था। आज हम लोगों को clipart पढ़ना है। देख लेते हैं clipart होता क्या है। तो clipart के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आता है और यहाँ पे एक सर्च का ऑप्शन आता है। तो इसमें हम कंप्यूटर से रिलेटेड जो हमारे कंप्यूटर में होगा वो ये सर्च करके आपके स्क्रीन पे दिखा देगा। मान लीजिए यहाँ पे कंप्यूटर है, कंप्यूटर लिख देते हैं और इसको हम सर्च कर देते हैं। यहाँ पे गो का ऑप्शन आ रहा है तो इसके ऊपर भी आप क्लिक कीजिएगा तो सर्च हो जाएगा। ये देखिए, और यहाँ पे एक स्क्रॉल का ऑप्शन आएगा, इससे आप नीचे लेके आ सकते हैं, नहीं तो एक यहाँ पे अप का ऑप्शन है और एक ये डाउन का ऑप्शन है, इसके ऊपर भी आप क्लिक करेंगे तो ये नीचे आ जाएगा। मान लीजिए आप कंप्यूटर का नोट्स बना रहे हैं, तो कंप्यूटर का नोट्स बना रहे हैं, आपको ये डालना है, कंप्यूटर डालना है, या फिर आपको, आप नीचे लेके आइए, स्क्रॉल कीजिए, आपको यहाँ पे कंप्यूटर है, कंप्यूटर डालना है तो कंप्यूटर डाल दीजिए, या फिर कंप्यूटर के साथ सीपीयू भी डालना है तो आप कंप्यूटर के साथ सीपीयू डाल दीजिए। और डालने के लिए आप फिर से इसको क्या कीजिए, स्क्रॉल कीजिए और यहाँ पे लेके आ जाइए, डाल दीजिए यहाँ पे। और ये आपके ऊपर डिपेंड करना है कि आपको ये डालना कहाँ है। अगर आपको यहाँ पे डालना है, अगर आप कंप्यूटर और सीपीयू के बारे में एक साथ लिखे हुए हैं तो यहाँ पे डाल दीजिए। अगर आप एक साथ नहीं लिख रहे हैं तो खाली सिर्फ कंप्यूटर को लिख डालना है तो आप सिर्फ कंप्यूटर को डाल दीजिए यहाँ पे लिखे। किसी भी चीज़ को डालना है तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, कंप्यूटर के बारे में कुछ भी जो आपको मालूम है कंप्यूटर के बारे, बारे में आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि कंप्यूटर क्या होता है या फिर सीपीयू क्या होता है। यहाँ पे फिर से आप clipart में जाइए। मान लीजिए आपको प्रिंटर के बारे में लिखना है तो आप कंप्यूटर के ही बारे में सर्च कीजिए और यहाँ पे देखिए प्रिंटर का भी ऑप्शन आ जाएगा। ये देखिए प्रिंटर का ऑप्शन आ गया। अब प्रिंटर का ऑप्शन आ गया, यहाँ पे स्कैनर है, आप स्कैनर को भी लेके आ सकते हैं या फिर और भी बहुत सारे चीज़ें हैं। देखिए यहाँ पे सीपीयू का फुल दिया गया है, ये देखिए और अच्छे से दिया गया, सीपीयू का फ़ोटो हो गया, प्रिंटर है, स्कैनर है। आप अगर कंप्यूटर का नोट्स बनाना चाहते हैं तो कंप्यूटर क्या है आप लिखिए, कंप्यूटर क्या है, उसके बगल में कंप्यूटर का फ़ोटो डाल दीजिए। आप सीपीयू क्या है, सीपीयू के बारे में लिखना है, सीपीयू के बारे में लिख दीजिए, इसके बगल में सीपीयू का फ़ोटो डाल दीजिए। अगर आपको स्कैनर के बारे में लिखना है तो स्कैनर के बारे में लिखिए और उसका फ़ोटो डाल दीजिए। तो ये सब चीज़ होता है, ये यहाँ पे clipart में इस सब चीज़ों के बारे में बताया जाता है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक है हम लोगों का शेप। तो शेप हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे।